अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel cook with Shaheen Sultana. तो गाइस आज की डिश है हमारी KFC Style में मैंने दो टू टू टाइप्स में बनता बनाई हूँ, यानी दो किस्म का मैं अपने स्टाइल में बना रही हूँ। इंग्रेडिएंट्स ही बिल्कुल अलग है, आप देखिए और इंग्रेडिएंट्स इसके आप सीखिए। नई यूनिक डिश बना रही हूँ, इंशाल्लाह आपको बेहद पसंद आएंगे। और मेयोनी भी मैंने चटनी इसकी बनाई हूँ, इसके साथ डिप बनाई हूँ, वो भी है, आप देखिए। केचप के साथ मैंने रखी हूँ, दो टाइप यानी दो तरीके से मैंने बनाई हूँ, दो किस्म का। तो चलिए इसके इंग्रेडिएंट्स जान लेते हैं। ये है बोनलेस चिकन, मैंने ली हूँ फिंगर टाइप में। देखिए ये ब्रेस्ट पीसेस है, मैंने कटवा कर लाई हूँ बुचर से। इसे मैंने अच्छे से वॉश करके छन्नी में छान ली हूँ और इसमें जाएंगे ये मसाले। ये है करन फूल और ये है सौंठ का पीस है छोटा सा, और ये है कबाब चीनी, और ये है बड़ी इलायची, और ये है ये बड़ी इलायची है, और ये है सिनेमन स्टिक्स यानी दालचीनी का टुकड़ा है, और ये है काली मिर्च। काली मिर्च मैंने एक टेबल स्पून ली हूँ, चाहे तो आप कम भी कर सकते हैं इसकी क्वांटिटी। अब इसे हम अच्छे से बारीक कूट लेंगे। ये है टमाटो, ये है red chilli sauce, green sauce एक एक टेबल स्पून। ये है टमाटो सॉस, ये भी टेबल स्पून, एक टेबल स्पून है। ये है सोया सॉस, ये मैंने हाफ टी, टी स्पून ली हूँ, वन टी स्पून ली हूँ। ये है कॉर्न चिप्स यानी जो चुड़वा आता है मकाई का वो है, और ये है मैदा और कॉर्नफ्लोर मेजर करके लीजिए। और ये है चिल्ली फ्लेक्स मैंने, और ये है विनेगर। पहले हम इसमें विनेगर डालेंगे और इसमें जाएगा ये chilli sauce one tablespoon, ये है टमाटो सॉस वन टेबलस्पून, ये ग्रीन चिल्ली सॉस है वन टेबलस्पून, और ये सोया सॉस है मैंने वन टीस्पून ली हूँ, और ये है स्वाद अनुसार नमक यानी टेस्ट टू सॉल्ट, जायके के हिसाब से आप नमक लीजिए। और ये है जो मैंने मसाला कूट करा, जो कूटने के लिए बताई थी मैं साबित मसाला, वो मैंने कूट लिया है। इसमें मैंने छन्नी से छान रही हूँ बारीक, आप चाहे तो ग्राइंड भी कर सकते हैं ग्राइंडर में। देखिए इस तरह से ये भी हमने वन टेब वन टेबल स्पून लेना है। ये सारे मसालों को मैंने अच्छे से छान ली हूँ एक टेबल स्पून, देखिए इस तरह से। और ये हम फेंकेंगे नहीं, ये बाद में हम काम में लेना है। तो देखिए, और इसे मैंने महीन फिर से मैंने कूट रही हूँ इसे। तो चलिए अब इस, इसमें हम ये अंडे की सफ़ेदी डाल रही हूँ। देखिए, मैं एक अंडे की सफ़ेदी डाल रही हूँ। एक वाइट लीजिए आप, एक योर मत लीजिए, एक वाइट लीजिए। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें ऑब्जर्व कर ले। इसे हम अच्छे से मिक्स करना है ऊपर नीचे करके। देखिए इस तरह से। अब इसमें जाएगा ये अदरक लहसुन और थोड़ा सा और मसाला अगर ज़रूरत पड़ेंगे तो आप लीजिए। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से। अब इसे हम ढककर रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। मैरिनेट हो चुका है ये। अब इसे हम 15 से 20 मिनट इसे हम ढककर छोड़ देंगे इस तरह से। 15 से 20 मिनट आपको छोड़ देना है ताकि पूरे मसाले इसमें ऑब्जर्व हो जाए। चलिए अब ये हम देखिए कॉर्नफ्लोर ली हूँ मैं, एक टेबलस्पून और दो टेबलस्पून मैदा ली हूँ। और देखिए इसमें हम जो मसाले अभी मैंने बारीक कुटी हूँ वही मसाले हैं जो मैंने अभी चिकन में मिलाई मिलाई थी, वही अभी हम इसमें आटे में मिलाएंगे। ये है देखिए इस तरह से बेकिंग पाउडर है, नमक है, चिली फ्लेक्स है और ये हम क्रश कर लेंगे ये चिप्स को। कॉर्न जो चुड़वा होता है, कॉर्न चिप्स यानी मकाई का चुड़वा जो होता है बाज़ार में इजीली मिलता है, ये हम इसे क्रश कर लेंगे। करके ये सारे इंग्रेडिएंट्स हम एक साथ एक तरह से मिला लेंगे। देखिए इस तरह से मिलाना है, चूरा चूरा कर लेना है आपको। देखिए चिली फ्लेक्स, ये है नमक और बेकिंग बेकिंग पाउडर लेना है आपको। ये सारे इंग्रेडिएंट्स हम ये आटा जो है मिक्सचर इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। पूरा मिला लेना है हमें। ये होगा एक तरह का। इसे अच्छे से हम इस तरह से पूरा आप मिक्स कर लीजिए टोटली। ये है ज़ीरा पाउडर।
अब देखिए हम एक एक पीस लेके इसमें हम देखिए इस तरह से अच्छे से कोटिंग करना है आटे से। जो इंग्रेडिएंट्स हम सब इसमें मिल चुके हैं ऑलरेडी अब इसलिए इसमें देखिए इस तरह से। मैंने ज़ीरा भुना हुआ ली हूँ, आप चाहे तो इसे ऑप्शनल है, स्किप भी कर सकते हैं आप। आप चाहे तो तंदूरी मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है डिपेंड। तो देखिए इस तरह से आप अच्छे से प्रेस करना है दबा दबा कर, ताकि इसमें अच्छे से लेयर्स आ सके और देखिए ये अच्छे से कोटिंग भी हो सके ये पाउडर की। देखिए इस तरह से एक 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 कर लीजिए आप बारी बारी से इस तरह से साइड करती जी, करते इस तरह से करिए और साइड में रखती जाइए। देखिए प्रेस अच्छे से दबा दबा कर कीजिए ताकि इसकी कोटिंग अच्छी है, वरना तेल में जाने के बाद ये खुल जाता है। हमें डीप फ्राई करना है तो इसे अच्छी सी कोटिंग करके हमें साइड में रखना है। देखिए फिर पानी में एक एक मैंने पूरे कर चुकी हूँ और पानी में डाल के फिर दोबारा हम इसे इस तरह से करेंगे। बस खाली जस्ट आप ऐसा डिप करिए, निकालिए, पानी में छोड़िए मत। इस तरह से बस हमें डिप करना है, पानी से निकालना है और फिर दोबारा इसे कोटिंग करना है ताकि हमारी कोटिंग अच्छी बन जाए और क्रिस्पीनेस अच्छा से आ जाए इसमें। देखिए और चिकन जो टेंडर होना है वो हमने मैरिनेट करके रख दिया था 20 मिनट, तो आप फिक्र मत कीजिए, अच्छे से वो टेंडर हो जाए। अब ये है, देखिए मैं मेजर बता रही हूँ। अब ये मैदा है दो टेबल स्पून से या ती, तीन टेबल स्पून ये लीजिए। ये दूसरे टाइप के लिए है। देखिए तीन से चार हो गए हैं। ये मैदा है, आप जितना चिकन लेंगी उतना आपको ज़्यादा। ये है कॉर्नफ्लावर, इसके ऊपर ही मैं डाल रही हूँ। देखिए दो मेजूर से मैंने ये दो माप लेकर डाली हूँ। देखिए यानी चार कप वो है तो दो कप ये है। और हम जो कूटे हुए कूटा है वो मसाला इसमें ऐड करेंगे। और नमक और बेकिंग सोडा एक टी एक टीस्पून बेकिंग सोडा लेना है। नमक आपके आपके स्वाद अनुसार लीजिए नमक। ये देखिए बेकिंग सोडा, नमक टेस्ट टू सॉल्ट।
देखिए, इसे भी आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए पूरे मसालों के साथ। ऑरिगेनो अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, ऑरिगेनो भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते। इससे भी हम अच्छे से प्रेस करेंगे। देखिए, बस इसमें कॉर्न चिप्स और चिली फ्लेक्स है, इसमें नहीं है। काली मिर्च और जो हमने मसाले कूटे हैं वो है, उसका पाउडर है। तो देखिए इस तरह से हमें एक एक करके इसमें भी जमाना है और पानी में डिप करके फिर से दोबारा इसे करना है। अब चलिए हम डीप फ्राई करते हैं। हॉट ऑयल करने के बाद जैसा हमारा ऑयल अच्छा सा हीट हो जाएगा, फिर हम मीडियम मध्यम आंच पे इसे पक, पकने छोड़ देंगे। तो आप बार बार मत हिलाइए, बस थोड़ी देर के एक दो से तीन मिनट आप छोड़ने के बाद फिर उसे उलट पलट लीजिए। देखिए ये दूसरी साइड भी हो हो रहा है। इसी तरह से आपको हल्का ब्राउन कलर, ज़्यादा ब्राउन मत कीजिए, हल्का सा ब्राउन पिंक पिंक कलर जो आता है, हल्का ब्राउनी, बस वो कलर आप गोल्डन फ्राई होने दीजिए हल्का सा। देखिए इस तरह से ये पूरे पाँच मिनट लगते हैं एक बैच के लिए। देखिए इस तरह से, देखिए कितना अच्छा है। ये रमज़ान स्पेशल है, मैं आप लोगों के लिए ख़ास दे रही हूँ ये डिश। मैं सोची थी रमज़ान में दूंगी, लेकिन अभी चलिए अभी से आप लोग देख ले के प्रैक्टिस कर लिए तो आपका रमज़ान भी अच्छे से इजी हो जाएगा। आपको रोज़ों में चिड़चिड़पना नहीं आएगा, क्योंकि आप प्रैक्टिस अभी से कर लीजिए, इसलिए मैं ये दे रही हूँ। आप एक बार ट्राई कीजिए, इंशाल्लाह आपको बेहद पसंद आएंगी। मैं क्या कहूँ ये डिश के बारे में, ये टेस्ट इतना अच्छा था, हमारे बच्चे तो बेहद खुश हो गए वो खाने के बाद में। देखिए इस तरह से हमारे लेड्स, देखिए KFC लग रहा है ना, देखिए चटपटा सा, और KFC Style में मैंने ये बनाई हूँ। देखिए दो तरह के, एक ही डिश को आप दो तरह से बनाइए, खाइए, खुशियाँ बांटिए, खुश रखिए आपकी फैमिली को। और प्लीज़ गाइस जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब कर लें और मेरे चैनल को बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए। ये मेयोनी है, वेज मेयोनी, अब इसकी मैं डीप बना रही हूँ। और ये है कर्ड और ये है काली मिर्च, ये टेस्ट टू सॉल्ट और लहसुन कुटा हुआ, इसमें हम लहसुन भी पीस कर डाले हैं और थोड़ी सी चीनी। तो ये आपकी डीप अच्छी सी बन गई है, इतनी टेस्टी होती है ये डीप। देखिए लहसुन के दो कलियां डालना है, अच्छे से बारीक आप कूट कर थोड़ी सी चीनी डाल दीजिए आप, एक चम्मच चीनी डाल दीजिए नमक के साथ में। तो देखिए कितनी अच्छी डिप बनकर तैयार हो गई है। वाकई बेहद टेस्टी होती है ये जब चिकन के साथ हम डिप करके खाते हैं। ये केचप है, देखिए गाइस, हमारी डिश बनकर तैयार हो गई है KFC Style में। दो तरह का, two types of KFC Style। तो इंग्रेडिएंट्स आपको अगर पसंद आए मेरे तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए, रमज़ान स्पेशल है। तो चलती हूँ, दुआओं में याद रखना। Allah hafiz.